नमस्कार, मैं अंजू राजावत आपका स्वागत करती हूँ। आज हमारी रसोई में एक बहुत ही कमाल की recipe बनने वाली है। हम बनाने वाले हैं वेफर। वेफर बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलते हैं रसोई की तरफ। तो आधा बाउल भर के हम सबसे पहले Maida लेंगे और Maida को एक बड़े बाउल के अंदर डाल देंगे। आधा बाउल में हमने तीन बड़ी चम्मच नाप के और पिसी हुई शक्कर ले ली है। तो आधा बाउल Maida में हम तीन चम्मच शक्कर डालेंगे। अगर आपके पास पिसी हुई शक्कर नहीं है तो आप मिक्सी के जार में डाल के और उसको पीस लें। तो अब शक्कर और Maida हमने इसमें डाल दी है। अब इसमें हम दो चुटकी भर के नमक डाल देंगे। नमक ज़्यादा नहीं डालना है, बस हमने दो चुटकी नमक इसमें डाल दिया है। इससे क्या है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो टेस्ट के लिए हमने इसमें नमक डाला है। अब हम इसी के अंदर डाल देंगे Baking Powder। एक चम्मच Baking Powder डाला है, चम्मच बिल्कुल छोटी है, मसाला चम्मच, उससे नाप के हमने Baking Powder डाल दिया है। इसमें बेकिंग सोडा नहीं डालना है, सिर्फ इसमें Baking Powder ही डालना है। अब जिस चम्मच से हमने शक्कर नाप के ली थी उसी चम्मच से एक बड़ी चम्मच भर के और हमने इसमें डाल दिया है Cocoa Powder। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने ले लिया है दूध। तो आधा गिलास भर के हमने दूध लिया है। दूध गुनगुना है और आपको ध्यान रहे कि दूध आपको थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, एक साथ दूध इसमें नहीं डालना है क्योंकि लिक्विड एकदम परफेक्ट होना चाहिए। तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डालेंगे और इसका पतला सा घोल बना लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा दूध और डालेंगे। तो दूध थोड़ा सा ही डालना है और इसे अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो इसे इसी तरह से मिक्स करते हुए हम देखेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट होनी चाहिए, ना ही ये ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ये जाड़ा होना चाहिए और इसमें लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए। एकदम परफेक्ट इसको घुला लेना है। कम से कम दो मिनट तक हम इसे इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे। तो हमने इसको दो मिनट तक इसी तरह से अच्छे से घुला लिया है। अब इसको और टेस्टी बनाने के लिए हमने इसमें डाल दिया है ये Vanilla Essence। Vanilla Essence हमने आधी चम्मच लिया है, तो आधी चम्मच Vanilla Essence हमने इसलिए डाल दिया कि इससे क्या बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो यहाँ पर Vanilla Essence ना भी डालें तो कोई बात नहीं है, और अगर आपके पास Vanilla Essence है तो आप उसमें डाल दें, उससे क्या है बहुत मस्त टेस्ट आता है। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम एक नॉन स्टिक पैन ले लेंगे और उसको गैस के ऊपर रख देंगे। गैस एकदम लो फ्लेम पे हमने रख दिया है और इसको बिल्कुल हल्का सा गर्म करना है कि जब हम पैन के ऊपर हाथ रखें तो वो हमारा हाथ बिल्कुल भी ना जले और हम उसे आराम से रख पाएँ। तो इसको चेक कर लें, उसके बाद ही आप इसमें वेफर बनाएँ। अगर आप तेज़ आंच में या तेज़ गर्म तवे पे आप इसको डाल देंगे ना तो वो पूरा जल जाएगा और अच्छा नहीं बन पाएगा। तो हमने चेक कर लिया है, तो देखिए हमारा हाथ बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो ये एकदम सही गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक चम्मच भर के और इसके ऊपर घोल डाल देंगे और उसे चम्मच से इस तरह से एकदम पतला करके उसे फैला देंगे। तो इसको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, बिल्कुल पतला सा बनाना है। तो इस तरह से इसे गोल गोल घुमाते हुए इसको पूरे को फैला देंगे।
आपको ध्यान रहे कि इसको एक जैसा रखना है। पपड़ी कहीं से पतली और कहीं से अगर मोटी हो गई ना तो जहाँ से पतली रहेगी वहीं से वो टूट जाएगी, इसलिए उसको एक जैसा ही रखना है। तो इस तरह से उसे फैला दें। तो इसको फैलाने के बाद एक ऐसा ब्रश लें और ब्रश से उसे पूरे को एक जैसा कर दें। तो इसको हम धीरे धीरे आराम से एक जैसा कर देंगे। अभी हमने गैस बंद किया हुआ है, गैस ऑन नहीं किया है। हल्का सा तवा गरम करके और गैस को बंद कर दें और उसके बाद ही आप इसके ऊपर घोल डालें और इसे इस तरह से फैला दें। तो इसको इस तरह से फैलाने के बाद अब हम गैस को ऑन करेंगे और गैस को ऑन करके एकदम लो फ्लेम पे इसे हल्का सा हम सिकने देंगे। तो देखिए हमने गैस बंद कर दिया है क्योंकि हमें तवा ज़्यादा गर्म नहीं करना है, तो हल्के हल्के गर्म पे ही फटाफट से बन जाता है। अब एक ऐसी पेंसिल ले लेंगे और पेंसिल लेके और इसको हम इसमें रोल करेंगे। तो इस तरह से इसको उठा के और इस तरह से इसे लपेट देंगे। तो इसको गरम गरम को ही फटाफट से ये काम करना है आपको। अगर पपड़ी ठंडी हो जाएगी तो जब हम उसे लपेटेंगे तो वो टूट जाएगी, इसलिए हम इसे जल्दी जल्दी से गरम गरम में ही लपेट देते हैं। तो ये देखिए ये बनकर तैयार हो गया है, बन चुका है ना, बहुत ही बढ़िया। गैस भी बंद है तो अभी क्या है, हमें दूसरा वेफर बनाना होगा ना, तो तवा भी जब तक ठंडा हो जाएगा। तो अब हम पेंसिल को निकाल देते हैं। तो पेंसिल को हमने निकाल दिया है और वेफर भी फटाफट से ठंडा होकर और ये एकदम कड़क हो जाता है, क्रिस्पी क्रिस्पी बनते हैं बिल्कुल। तो अब हम इसे रख देते हैं। तो देखिए इसमें हमने धागा वागा कुछ भी लपेटने की ज़रूरत नहीं है, इसे बस ऐसे ही बना बना के रख देंगे ना तो ये बिल्कुल ऐसे के ऐसे ही रखे रहेंगे, ये बिल्कुल नहीं खुलेगा। तो ये बनकर तैयार हो चुका है। तो इस तरह से हम सारे वेफर बना लेते हैं। तो पहले हम तवा चेक कर लेते हैं। बस आपको यही ध्यान रखना है कि पेन एकदम गर्म नहीं होना चाहिए, बहुत ही ठंडा होना चाहिए, मामूली सा गर्म रखना है। तो इस तरह से हम सारे वेफर बना के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए सारे वेफर बनकर तैयार हो चुके हैं, फटाफट से सारे वेफर बन गए हैं क्योंकि यहाँ पर हमने दो पेन का इस्तेमाल किया था। एक पेन गर्म रहता है तो हम दूसरा पेन रख देते हैं और जब दूसरे में बनाते हैं तब तक एक पेन ठंडा हो जाता है तो फिर हम उसमें डाल देते हैं। तो इस तरह से क्या है, फटाफट से बन जाते हैं। तो सारे वेफर बनकर तैयार हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी वेफर। तो हमने ले ली है Dairy Milk Choclate. हम इनको खोल के और इनके टुकड़े कर लेंगे। Dairy Milk Choclate के सारे के टुकड़े कर लिए हैं। अब हम एक ऐसी प्लास्टिक की पन्नी लेंगे। आप चाहें तो यहाँ जो दूध की थैली आती है ना, तो खाली वाली थैली ले सकते हैं, या फिर आप चाहें तो लिक्विड भी ला सकते हैं। बना बनाया Dairy Milk का जो लिक्विड आता है उसे भी आप इसमें भर सकते हैं। तो फिलहाल तो हमने Choclate ले ली है और उसको एक प्लास्टिक की पन्नी में भर के और उसका एक कोन बना लिया है। अब गैस के ऊपर पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और पानी जैसे गर्म होगा तो हम इस कोन को पानी के अंदर इस तरह से डाल देंगे। इससे क्या है, Choclate फटाफट से पिघल जाएगी। तो इसको हम गर्म पानी में डाल के और इस तरह से धीरे धीरे हिलाते रहेंगे, जिससे ये फटाफट से पूरी Choclate पिघल जाएगी और इसका एकदम लिक्विड बन जाएगा।
तो देखिए Choclate का हमने बिल्कुल पतला सा लिक्विड बना लिया है। ये पूरी Choclate पिघल चुकी है। अब हम इसको कोन की तरह थोड़ा सा यहाँ से काट देंगे। तो हल्का सा कैंची से इसको काट देना है। तो देखिए हमने इसको काट के और एक कोन बना लिया है। अब हम वेफर को इसमें अंदर डाल के और इसको भर देंगे। तो थोड़ा-थोड़ा हम इसे इस तरह से दबाते जाएंगे और वेफर को फुल भर देंगे। तो Choclate इसके अंदर तक जानी चाहिए, इसलिए हम इसे धीरे-धीरे हल्का सा इस तरह से ठक ठक करके ठोक देंगे तो Choclate अंदर तक चली जाएगी। तो इस तरह से हम सारे वेफर बना लेते हैं। सभी के अंदर हम Choclate डाल देंगे। तो इस तरह से हमने सारे वेफर बना लिए हैं, सभी के अंदर हमने Choclate भर दी है। अब हम एक आपको तोड़ के दिखाते हैं। तो ये देखिए इसके अंदर तक भर चुकी है ना Choclate, ये पूरा एकदम फुल हो चुका है अंदर से और बहुत ही बढ़िया बना है, बहुत ही क्रिस्पी और बनाना भी कितना आसान है। तो आपको कैसी लगी हमारी recipe? आपको recipe पसंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए।